Friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। daily current affairs में आज हम 8 फरवरी 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। लास्ट में आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाए उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उन पर भी आप हमसे जुड़ जाएं, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। सबसे पहले हम कल के current affairs को रिवाइज करते हैं, फिर आज के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन था, लता मंगेशकर जी की पहली पुण्यतिथि कब मनाई गई है? तो 6 फरवरी को मनाई गई है। दोस्तों, उन्हें स्वर कोकिला कहा जाता था और 2001 में उन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था और 6 फरवरी 2022 को उनका मुंबई में निधन हुआ था। पैंसठवें ग्रैमी पुरस्कारों में तीसरी बार ग्रैमी पुरस्कार किसने जीता है? तो भारत के जो रिकी केज हैं उन्होंने तीसरी बार ग्रैमी पुरस्कार जीता है। सबसे पहले उन्होंने 2015 में और फिर इसके बाद 2022 में और अब उन्होंने 2023 में ये ग्रैमी पुरस्कार जीता है। याद रखिएगा, ये जो ग्रैमी पुरस्कार है ये संगीत से रिलेटेड पुरस्कार है। पीएम मोदी ने एशिया के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर कारखाने का उद्घाटन कहाँ किया है? तो ये तुमकुरु में किया है और तुमकुरु कहाँ है दोस्तों? कर्नाटक में है। एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2027 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो सऊदी अरब करेगा। और एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2023 का जो आयोजन है वो कतर में किया जाना है और 2023 में इसका आयोजन चाइना में होना था, लेकिन कोविड 19 के कारण इसका आयोजन अब कतर में होगा 2023 में। मोंटी देसाई किस देश की राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के कोच बने हैं? तो वह नेपाल की क्रिकेट टीम के कोच बने हैं। दोस्तों, मोंटी देसाई ने वेस्ट इंडीज और कनाडा और यूएई जैसी देशों के कोच के रूप में काम कर चुके हैं। छत्तीसवां सूरज कुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला किस राज्य में शुरू हुआ है? तो ये हरियाणा के फरीदाबाद में शुरू हुआ है। जस्टिस मनेंद्र मोहन श्रीवास्तव किस हाईकोर्ट के कार्यवाहक चीफ जस्टिस बने हैं? तो वो राजस्थान हाईकोर्ट के कार्यवाहक चीफ जस्टिस बने हैं। परवेज मुशर्रफ का निधन हो गया हो गया है। वह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो वह पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे। अगला क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो 4 फरवरी को मनाया जाता है। खेलो इंडिया विंटर गेम के लिए शुभंकर को किसने लॉन्च किया है? तो अनुराग ठाकुर ने लॉन्च किया है। दोस्तों, जो खेलो इंडिया विंटर गेम है 2023 में, ये आयोजित किए जाएंगे जम्मू और कश्मीर में। खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ हो रहे हैं? याद रखना है, ये हो रहे हैं मध्य प्रदेश में। दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, एरोन फिंच ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है, वह किस देश से संबंधित है? तो दोस्तों, एरोन फिंच जो है वो ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड है और उन्होंने अभी हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। तो ऑस्ट्रेलियाई टी ट्वेंटी कप्तान रहे हैं एरोन फिंच, तो उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। 2021 का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसमें ऑस्ट्रेलिया ने जीत हासिल की थी और उसके कप्तान कौन थे? एरोन फिंच। दोस्तों, फिंच ने 2011 में अपनी शुरुआत की थी खेल की, 12 साल खेल खेला और अब उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। इससे पहले उन्होंने सितंबर 2022 में 50 ओवर के प्रारूप से संन्यास लेने की घोषणा की थी और अब उन्होंने टी ट्वेंटी से भी संन्यास ले लिया है। दोस्तों, अन्य क्रिकेटरों के संन्यास की भी बात कर लेते हैं तो अभी हाल ही में हाशिम अमला के द्वारा संन्यास लिया गया है, यह साउथ अफ्रीका के थे। ड्वेन प्रिटोरियस ने भी अभी हाल ही में संन्यास लिया है, ये भी साउथ अफ्रीका के थे। फरहान वहरुद्दीन ने भी संन्यास लिया है, ये भी साउथ अफ्रीका के थे। सुरेश रैना ने अभी संन्यास लिया है। केविन ओब्रायन ये आयरलैंड के थे। तो दोस्तों, इन सभी क्रिकेटरों ने अभी हाल ही में संन्यास लिया है। इनको भी आप नोट कर लें कि कौन सा खिलाड़ी किस देश का है। ऑस्ट्रेलिया की बात आई थी तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और प्राइम मिनिस्टर है एंथनी अल्बनीज। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये है कैनबरा और ये ऑस्ट्रेलिया का मैप है। ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड एक और बात याद रखिएगा कि दोस्तों यहाँ पर जो करेंसी चलती थी उसमें महारानी विक्टोरिया की फोटो रहती थी और अब जो वहाँ के नए महाराजा बने हैं उनकी फोटो को हटा दिया गया है। ठीक है, तो ये कुछ चेंजेस किए गए हैं ऑस्ट्रेलिया में। अगला क्वेश्चन है, युवा संगम पंजीकरण पोर्टल कहाँ लॉन्च किया गया है? ठीक है दोस्तों, यानी युवा संगम रजिस्ट्रेशन पोर्टल कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो ये नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। दोस्तों, युवा संगम रजिस्ट्रे रजिस्ट्रेशन पोर्टल जो है वो 6 फरवरी 2023 को नई दिल्ली में लॉन्च किया गया और ये जो पोर्टल है ये एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत लॉन्च किया गया है। दोस्तों, इसको आप बहुत ही ध्यान से समझिएगा। देखिए, हमारे भारत का अगर आप नक्शा देखेंगे तो इसको पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण में बांटे तो आप देखेंगे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट जिसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड ये सभी आते हैं। तो ये जो एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना है या स्कीम या प्रोजेक्ट है, तो इसके तहत क्या किया जाएगा कि जो इन नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हैं यहाँ के जो छात्र होंगे वो पूरे भारत को जानने का प्रयास करेंगे और जो इन राज्यों को छोड़ करके अन्य राज्यों के जो यूथ हैं वो नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में जाकर के वहाँ के कल्चर, वहाँ की संस्कृति को देखेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से दोनों क्षेत्रों के बीच घनिष्ठ संबंध बनेगा। ठीक है, तो ये एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोजेक्ट है। इसको 2015 में नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। दोस्तों, यहाँ पर आप मैप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको ज्यादा समझ में आएगा। ये आप नॉर्थ ईस्ट देख पा रहे हैं, ठीक है, और ये फिर शेष भारत बसता है। मान लिया कोई लड़का मध्य प्रदेश का है और जाना चाहता है नॉर्थ ईस्ट के कल्चर को देखने के लिए, वहाँ की संस्कृति, वहाँ के लोगों को देखने के लिए, और कोई असम का लड़का है वो भी मध्य प्रदेश आकर के यहाँ के कल्चर को देख सकता है। किस योजना के तहत, किस प्रोजेक्ट के तहत? तो एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत। तो इस इसी के लिए रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए अभी हाल ही में ये युवा संगम जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है उसको लॉन्च किया गया है। और जो एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोजेक्ट है ये शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, याद रखिएगा। और शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है।
दोस्तों, आपके लिए एक इंफॉर्मेशन है कि अगर आप मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी बैंकिंग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए मॉक टेस्ट हमारे ऐप पर उपलब्ध है। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों, जो daily current affairs का पीडीएफ है वो भी आपको ऐप पर ही मिलता है, तो आप ऐप को डाउनलोड करें, वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मॉक टेस्ट अगर आपको चाहिए, उसमें डिस्काउंट चाहिए तो दोस्तों आप मेरा कूपन कोड यूज करिएगा पी एस हंड्रेड, आपको छूट मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पार्श्व गायिका वाणी जयराम का निधन हो गया है, उन्हें किस वर्ष पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? आंसर है 2023। दोस्तों, अभी हाल ही में पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है, जिस पर हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया है। अगर वो वीडियो नहीं देखा है दोस्तों तो आप प्लेलिस्ट में जाएं, वहां पर आपको उससे रिलेटेड पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो वाणी जयराम का अभी हाल ही में निधन हो गया है, उन्हें 2023 में पद्म पुरस्कार दिया गया था। ठीक है दोस्तों, तो अभी उनकी संदिग्ध मौत हुई है, ये मौत का कारण पता नहीं है, वो अपने घर में मृत पाई गई थी। तो अब आगे चल करके पता चलेगा कि उनकी मौत का कारण क्या था, लेकिन अभी उनका निधन हो गया है। और वो है एक पार्श्व गायिका थी, उन्होंने उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात राज्यों में बहुत सारे पुरस्कार प्राप्त किए हैं और नेशनल फिल्म पुरस्कार भी उन्होंने जीता है। दोस्तों, हाल ही में कुछ प्रमुख निधन हुए हैं, चलिए उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो परवेज मुशर्रफ का निधन हो गया है, वह पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे। ओसियो जेम्स योडा का निधन हुआ है, ये जापानी अभिनेता और एक व्यवसायी थे। पी ए मल्लेश का निधन हुआ है, ये प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता थे। के विश्वनाथ का निधन हुआ, ये फिल्म निर्माता थे। के बी तिरुमलेश का निधन हुआ है, ये प्रसिद्ध लेखक थे। शांति भूषण का निधन हुआ है, ये पूर्व कानून मंत्री थे। और जे जमुना का निधन हुआ है, ये तेलुगु अभिनेता थे। दोस्तों, ये हाल ही में जो निधन हुए हैं इनको आप नोट कर लें, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, काला घोड़ा कला महोत्सव 2023 का आयोजन किस राज्य में शुरू हुआ है? तो दोस्तों, काला घोड़ा कला महोत्सव जो है वो महाराष्ट्र में आयोजित किया जाता है। तो इसको अभी हाल ही में शुरू किया गया है और इसका आयोजन किया जाएगा 4 से 12 फरवरी के बीच में। दोस्तों, ये जो महोत्सव होगा इसमें नृत्य, कला, संगीत, वास्तुकला, भोजन, इन सब की प्रदर्शनी लगाई जाएगी। इसकी शुरुआत 1999 से हुई थी। दोस्तों, अब इसे काला घोड़ा कला महोत्सव क्यों कहा जाता है? देखिए, जहां पर यह महोत्सव आयोजित किया जाता है वहां पर एक काले घोड़े की मूर्ति लगी हुई है, ठीक है, इसलिए इसे काला घोड़ा महोत्सव कहा जाता है। इन सभी को आप नोट कर लें। अब प्रमुख महोत्सव और त्योहार भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सरहुल त्योहार जो है वो कहाँ मनाया जाता है? झारखंड में। जो आदिवासी लोग होते हैं वो इसको मनाते हैं। गुड़ी पर्व या खंडोबा महोत्सव ये महाराष्ट्र में मनाया जाता है। वांचुआ महोत्सव और बिहू पर्व असम में। ट्यूलिप फेस्टिवल ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, एसएससी के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप नोट कर लें कि जो ट्यूलिप फेस्टिवल है ये जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। गणगौर महोत्सव और पुष्कर मेला कहाँ मनाया जाता है? राजस्थान में।
उत्तरायण और रण महोत्सव मनाया जाता है गुजरात में। हॉर्नबिल महोत्सव मनाया जाता है नागालैंड में। पोंगल त्योहार जो है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है। तो ये कुछ प्रमुख महोत्सव और त्योहार हैं, इन्हें आप नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है, पीएम कुसुम योजना को किस वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? तो जो पीएम कुसुम योजना है दोस्तों, इसे 2026 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। अब ये पीएम कुसुम योजना है क्या, चलिए इसको समझ लेते हैं। इसको 2019 में लॉन्च किया गया था। होता क्या है दोस्तों कि कई किसान ऐसे होते हैं जिनके पास बिजली नहीं होती है, तो वो अपने खेतों में पानी नहीं लगा पाते हैं, यानी कि पानी नहीं दे पाते हैं। तो अब सरकार के द्वारा जो ये पीएम कुसुम योजना लॉन्च की गई थी, इसका उद्देश्य ये था कि जो किसान है वो अपने खेत में बिजली का उत्पादन स्वयं करे और खेतों को पानी दे और अपनी बिजली को बेच भी सके। इस प्रकार की योजना बनाई थी। तो इसमें क्या किया जाता है कि सरकार के द्वारा सहायता राशि दी जाती है और उसके माध्यम से जो किसान होता है वो अपने खेत में सोलर पैनल लगाता है। तो इससे बिजली उत्पन्न होती है, तो वो अपने खेत में पानी दे पाता है और अगर उसको एक्स्ट्रा बिजली का उत्पादन करना है तो वो और सोलर पैनल लगाता है और वो दूसरे किसान को भी बिजली दे सकता है, बिजली बेच सकता है। तो इस प्रकार की जो स्कीम है उसे हम पीएम कुसुम योजना बोलते हैं। तो अब इसको मार्च 2026 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों आईटीबीपी के द्वारा जो राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप है 2023 की, इसका खिताब जीता गया है। ठीक है, तो दोस्तों राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन लेह के लद्दाख में आयोजित किया गया था और इसमें आईटीबीपी की जो टीम थी उसने फाइनल में लद्दाख स्काउट को एक शून्य से हरा करके और ये खिताब अपने नाम कर लिया है। बात कर लेते हैं आईटीबीपी की, तो इसे इंडो तिब्बतन जो बॉर्डर पुलिस है इसका फुल फॉर्म होता है, इसे शॉर्ट में हम आईटीबीपी बोलते हैं। उन्नीस सौ बासठ में जो भारत और चाइना के बीच युद्ध हुआ था उसके बाद इसकी स्थापना की गई थी और इसे आमतौर पर जो चीन की सीमा है और हिमालय से जुड़ा हुआ जो, जो हमारी सीमा है उस पर यह तैनात होती है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके वर्तमान डायरेक्टर जनरल यानी महानिदेशक हैं अनीस दयाल सिंह। अगला क्वेश्चन है, आर्द्र भूमि बचाओ अभियान की शुरुआत किस राज्य में हुई है? तो दोस्तों इसकी शुरुआत हुई है गोवा में। सबसे पहले आप ये समझ लें आर्द्र भूमि होते क्या है या वेटलैंड क्या है। दोस्तों हमने तीन फरवरी के current affairs में इसको डिस्कस किया था। तो आर्द्र भूमि का मतलब होता है दोस्तों ऐसे क्षेत्र जो वर्ष भर गीले रहते हैं, नमी रहती है यहाँ पर, ठीक है। और आर्द्र भूमि को पृथ्वी की किडनी भी कहा जाता है क्योंकि ये वर्ष भर गीले रहते हैं। और यहाँ पर होता क्या है कि ऐसे क्षेत्र के आसपास घास होती है बहुत अधिक मात्रा में, पेड़ पौधे होते हैं, तो इसके कारण इसके आसपास के क्षेत्र में कार्बन डाइऑक्साइड को ज्यादा एब्जॉर्ब किया जाता है।
इसलिए इन्हें पृथ्वी की किडनी भी कहा जाता है। तो आर्द्रभूमियों को बचाने के लिए आर्द्रभूमि बचाओ अभियान गोवा में शुरू हुआ है और इसको शुरू किया है किसने? केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने। दोस्तों, भारत में अब तक यानी 2023 तक आज तक 75 वेटलैंड साइट है, ठीक है। और ये जो 75 वेटलैंड साइट है ये रामसर साइट में शामिल है और पिछले 9 वर्षों में भारत में करीब उनचास वेटलैंड साइट को रामसर साइट में शामिल किया गया है। भारत की 13 लाख हेक्टेयर भूमि पर रामसर साइट है, ठीक है। और भारत की सबसे बड़ी वेटलैंड साइट जो है वो सुंदरबन साइट है जो कि पश्चिम बंगाल में है। इस बार के वेटलैंड डे की थीम क्या थी? It's time for wetland restoration. दोस्तों याद रखिएगा, वेटलैंड डे या आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में भारत ने किस देश को 50 बसों की आपूर्ति की है? तो हाल ही में भारत ने किस देश को 50 बसों की आपूर्ति की है? तो भारत ने श्रीलंका को 50 बसें दी हैं। इससे पहले जनवरी में भी भारत ने श्रीलंका को 75 बसें दी थी, ठीक है। कुल जो बसें देना है हमें, यानी भारत श्रीलंका को बसें दे रहा है, वो 500 बसें दे रहा है, ठीक है। तो अशोक लेलैंड के बीच में और श्रीलंका के बीच में एक अनुबंध है, उसके तहत 500 बसें श्रीलंका को दी जानी है। इसमें से 75 बसें जो है वो जनवरी 2023 में दी गई हैं और अभी 50 बसें दी गई हैं। दोस्तों ये किस मौके पर दी गई हैं? तो अभी हाल ही में 6 फरवरी को श्रीलंका का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है, 75वां स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है। तो उसी के उपलक्ष्य में पचास बसों को जो है वो दिया गया है श्रीलंका को, ठीक है। श्रीलंका की बात आई है तो राजधानी राजधानी जो है वो है इसकी कोलंबो और जयवर्धनेपुरम भी बोलते हैं। और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो है रानिल विक्रमसिंघे और प्रधानमंत्री है दिनेश गुणवर्धने। मुद्रा है यहाँ की श्रीलंकाई रुपया। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य अगले दो वर्षों में ग्रीन हाइड्रोजन हब स्थापित करेगा? तो वो करेगा केरल। तो केरल के वित्त मंत्री ने अभी हाल ही में घोषणा की है कि उनकी सरकार ग्रीन हाइड्रोजन हब स्थापित करेगी। यानी दोस्तों केरल में बहुत अधिक मात्रा में हाइ, ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन किया जाएगा, ठीक है। इसके लिए जो स्टेट गवर्नमेंट है यानी केरल की जो गवर्नमेंट है उसने 200 करोड़ रुपए आवंटित करने की घोषणा की है। और ये जो हब स्थापित होंगे ये कोच्चि और तिरुअनंतपुरम में स्थापित किए जाएंगे। इसके लिए इंडिया हाइड्रोजन अलायंस के साथ इसने अलायंस किया है, यानी कि ये जो प्रोजेक्ट है ये इंडिया हाइड्रोजन अलायंस के साथ लागू किया जाएगा, ठीक है। और ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट का निर्माण होने से प्रतिदिन 60 टन हाइड्रोजन का उत्पादन किया जा सकेगा। देखिए दोस्तों, हाइड्रोजन का उत्पादन क्यों किया जा रहा है? क्योंकि जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसका उपयोग वाहनों में ईंधन के रूप में किया जा रहा है और इसका प्रचलन आने वाले आने वाले समय में और बढ़ने वाला है, तो इसलिए केरल की गवर्नमेंट अब और अधिक प्रयास कर रही है। लास्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश में भूकंप की वजह से 4800 से अधिक लोगों की मौत हो गई है? तो दोस्तों अभी हाल ही में तुर्की और सीरिया, इसराइल, इन सब देशों में, चार देशों पांच देशों में भूकंप आया है, लेकिन सबसे अधिक नुकसान जो है वो तुर्की और सीरिया में हुआ है। यहाँ पर सबसे अधिक मौतें हुई हैं। बाकी देशों में दोस्तों भूमि में कंपन हुआ है, लेकिन उतना अधिक नुकसान नहीं हुआ है जितना तुर्की और सीरिया में हुआ है। यहाँ पर यह आंकड़ा जो है बहुत बड़ा हो सकता है, पांच हजार से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं वहां पर। तो दोस्तों ये जो भूकंप था इसकी जो तीव्रता थी वो थी सात दशमलव आठ। छह फरवरी 2023 को ये भूकंप आया। ये आप देख सकते हैं ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स जो है वो किस प्रकार से धराशायी हो गई हैं। आप इसके जो आक्रामकता है उसको देख सकते हैं कि कितनी भयावह स्थिति होगी वहां पर। इसके बाद दोस्तों 243 आफ्टर शॉक्स भी आ चुके हैं वहां पर, यानी कि भूकंप के आने के बाद भी झटके लगे हैं, तो 243 आफ्टर शॉक्स भी आ चुके हैं। दोस्तों याद रखना है कि जो इसका एपी सेंटर था वो था गाजियांटेप शहर, ठीक है। यहां पर आप मैप में देख लीजिएगा, ये है टर्की, ठीक है, ये है सीरिया, और फिर इसके बाद ये आप जॉर्डन देख सकते हैं। तो ये सभी देश जो हैं जहां पर ये रेड लाइन आपको दिख रही है, यहां यहां इस भूकंप का प्रभाव रहा है। लेकिन सबसे अधिक जो नुकसान हुआ है वो हुआ है गाजियांटेप में, जो कि दोस्तों टर्की में है, जिसे अब हम तुर्की बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका एपी सेंटर था, यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में नुकसान हुआ है। तो आपको याद रखना है कि भूकंप की तीव्रता कितनी थी, सात दशमलव आठ, ठीक है। भूकंप क्यों आते हैं? तो पृथ्वी के नीचे कई टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं और यह पिघली हुई लावा पर तैरती रहती हैं। जब इनमें दोस्तों टक्कर होती है तो होता क्या है कि बहुत अधिक मात्रा में एनर्जी निकलती है और ये एनर्जी जो है वो कहीं ना कहीं से तो निकलेगी। तो जब ये एनर्जी निकलती है तो पृथ्वी में कंपन होता है और ऐसी स्थिति को हम क्या बोलते हैं, भूकंप बोलते हैं। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा, जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। एरॉन फिंच ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है, वह किस देश से रिलेटेड है? न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या वेस्ट इंडीज? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पीडीएफ डाउनलोड करिएगा ऐप से। और दोस्तों लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।